आइए बढ़ते आगे। कोरोना के चलते देश भर में बड़े प्रतिबंध की वजह से होटल इंडस्ट्री को हुए हैं बड़े नुकसान। किस तरह के नुकसान हुए हैं पीक सीजन में बता रहे हैं हमें वरुण। वरुण, क्या डिटेल्स है आपके पास?
तो अनिल जी 25 दिसंबर के बाद थोड़ा नुकसान होना शुरू हुआ है। तब तक हालात सब एकदम ठीक थे।
ठीक चल रहा था।
हाँ हमारे यहाँ तो कल you know जो मैनेजमेंट है।
तो मेन तो 25 दिसंबर से एक जनवरी थे।
हाँ लेकिन अनिल जी उसमें कैंसिलेशन थोड़े बहुत हो गए।
अच्छा।
और ये दिक्कत की बात है, जैसे कि कल हमारे रॉयल ऑर्किड का जो मैनेजमेंट आया था, उन्होंने भी कहा था कि जो लोग बच्चों को लेकर साथ में जा रहे थे ना, उन्होंने थोड़े बहुत कैंसिलेशन किए हैं। हालाँकि जो रेट्स है वहाँ, जैसे कि रॉयल ऑर्किड के मैनेजमेंट ने कल कहा था कि 10 साल के सबसे उच्चतम स्तर पे थे, लेकिन 25 दिसंबर के बाद से थोड़े बहुत कैंसिलेशन जो है वो शुरू हो गए हैं, कुछ ऐसी रिपोर्ट सजेस्ट कर रही है। और इन कैंसिलेशन के वजह से करीब 200 करोड़ रुपए के आसपास का नुकसान जो है अब तक Hospitality इंडस्ट्री जो है उनको हो चुका है। ये कैंसिलेशन खासकर जो हुए हैं तो शहरी इलाकों में खासकर जो होटल्स है या फिर you know restaurants है, वहाँ पे कैंसिलेशन जो है वो हुए हैं। और ऑक्यूपेंसी लेवल जो है वो काफ़ी हद तक कम हुए हैं। 25 दिसंबर से अब तक अगर ऑक्यूपेंसी लेवल को देखेंगे तो करीब 15 से 20 पंद्रह, 10 से 15 परसेंट के आसपास की कमी जो है वो ऑक्यूपेंसी और रेट्स में भी देखने मिली है। फुटफॉल्स जो है उसमें भी गिरावट आई है। रिसोर्ट्स और खासकर छुट्टियों के जो लोकेशंस है वहां पे ऑक्यूपेंसी जो है वो ज्यादा गिरी है। वहां पे करीब 50 परसेंट के आसपास जो है वो ऑक्यूपेंसी लेवल में गिरावट आई है। हालांकि रिपोर्ट्स ये भी कह रही है कि भले ऑक्यूपेंसी लेवल में 25 दिसंबर के बाद गिरावट आई हो या फिर रेट्स में गिरावट आई हो, लेकिन क्वार्टर थ्री अगर आप देखेंगे तो इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, करीब 5 से 10 परसेंट के आसपास का ही फर्क पड़ेगा, उससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। वो इसलिए है क्योंकि दिसंबर में और नवंबर में रेट्स इतने ज्यादा हो गए थे कि उन लेवल से थोड़ी बहुत गिरावट जरूर आई है, लेकिन नो डाउट जो प्रतिबंध लगे हैं उसके चलते कैंसिलेशन हुए हैं और उसका थोड़ा बहुत खामियाजा जो है वो Hospitality इंडस्ट्री को भुगतना पड़ा है। करीब 200 करोड़ के आसपास का नुकसान जो है ये इंडस्ट्री 25 दिसंबर से अब तक झेल चुकी है।
ओके तो 25 दिसंबर के बाद से लेकर अब तक होटल इंडस्ट्री को 200 करोड़ का नुकसान।
200 करोड़ के
200 करोड़ का प्रॉफिट के रेवेन्यू
क्या रेवेन्यू, रेवेन्यू लॉस है?
प्रॉफिट नहीं ना?
नहीं नहीं, प्रॉफिट नहीं, रेवेन्यू लॉस है ये।
हाँ मतलब इतना स्ट्रेस में आ गए हमने सोचा कि 200 करोड़ का सीधा नीचे से बैलेंस शीट में प्रॉफिट से उड़ा दिया।
अरे नहीं अनिल जी, नहीं, प्रॉफिट नहीं, रेवेन्यू लॉस है,
रेवेन्यू ना? हाँ फिर भी ठीक है, मैनेजेबल है।
आराम से, कोई इतनी बड़ी बात नहीं।
हाँ क्योंकि हमने इससे खराब खराब टाइम भी देखा हुआ है, करेक्ट। लेकिन ये ध्यान में रखिए, जैसे अब की बार ये सब वापस जो कोरोना कंट्रोल में आया ना, तो ये ओपन अप वाले शेयर ऐसे भागेंगे, ये हाथ में नहीं आएंगे, देख लेना, लिख के रख लो आप।
अरे ऐसे भाग, सही बात है, सही बात है, नहीं ये तो है।
Delta, Indian hotel, PVR, IndiGo, जो आपको समझ में आए, बाकी होटल्स वगैरह, बाकी खाने पीने के गजब के चलेंगे।
Indian hotel, हम्म, इसकी एक झलक तो हमने देख लिया अभी जब सेकेंड वेव के बाद ओपन अप हुआ तो क्या हुआ,
एब्सोल्युटली, उससे भी तगड़े, क्योंकि इस बार जो आएगी ना उसमें एक फर्क है दीप, माफी वरुण, एक बड़ा फर्क क्या है इस बार वो वाला कॉन्फिडेंस, देखो फर्स्ट वेव के बाद सेकंड वेव तो थोड़ा कॉन्फिडेंस कब खुल रहा है, सेकंड वेव के बाद अब थर्ड वेव के बाद जब ये होगा ना तो अब की बार और ज्यादा कॉन्फिडेंस होगा, अब की बार परमानेंट खुल रहा है, है ना।
राइट, वो तो है। हम्म, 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 परमानेंट खुल रहा है, सही बात है, राइट, तो डर ही निकल जाएगा।
हाँ, तो इसलिए इस बार ये शेयर और ज्यादा जोर से भागेंगे। तो बस इस पे नजर रखें कि बस एक बार नंबर वंबर कंट्रोल में आने लगे, बस उसके बाद सब ठीक हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात है नहीं।
हम्म, ये तो है।